नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे कि लिवोकोन M टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है लिवोकोन M टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और लिवोकोन M टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे कि लिवोकोन M टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए लिवोकोन M टैबलेट के अंदर दो दवाओं का कॉंबिनेशन होता है। लिवोकोन M टैबलेट के अंदर सौर्ट कमपोजिशन लिवोसेट्रिजीन 5MG और मॉन्टेलुकास्ट 10MG होता है। लिवोसेट्रिजीन एक अंटिहिस्टामिन ड्रग क्लास की दवा है, जिसका उप्योग सर्दी जुखाम नजला और एलरजी के लक्षणों से राहत पाने के लिए किया जाता है। और मॉन्टेलुकास्ट अस्थमा की वज़े से होने वाले लक्षणों जैसे सांस सूलना, सांस लेने में दिक्कत होना और सांस लेते समय सीटी जैसी आवाज आना आदी लक्षणों को नियंतरन करने वर रोकने में मदद करती है। लिवोकोन M-Tablet का उप्योग अस्थमा होने पर सर्दी जुखाम नजला और एलरजी के लक्षणों को ठीक करने के लिए लिवोकोन M-Tablet का उप्योग किया जाता है। एलर्जी या नजला के लक्षन जैसे नाक से पानी बहना, आंखों से पानी आना, आक, नाक या गले में खुजली होना, छींक आना और शरीर पर कहीं खुजली होने पर आदी लक्षणों से राहत पाने के लिए लिवोकोन M टैबलेट का उप्योग किया जाता है. डॉक्टर क्रोनिक अर्टिकेरिया होने पर यानि तवचा पर पुरानी खुजली की समस्या होने पर, तवचा पर एलर्जी होने पर और तवचा पर रैशेस होने पर भी लिवोकोन M टैबलेट को लेने की सला दे सकता है. मधुमक्खी या किसी अन्यतम जहरीले जानवर के काटने की वज़ह से हुई तवचा पर रैशेस, सूजन और खुजली को ठीक करने के लिए भी डॉक्टर लिवोकोन M टैबलेट को लेने की सला दे सकता है. साइड इफेक्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में लिवोकोन M टैबलेट की वज़ह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं. लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में लिवोकोन M टैबलेट की वज़ह से कुछ सामान्य साइड इफेक्स हो सकते हैं. जैसे मुँ में सूखापन होना, सिर्दर्ध होना, शरीर में ठकान वसुस्ती होना, नींद अधिक आना, नाक से खून आना, गले में खराश होना और उल्ती आने का मन होना आदी साइड इफेक्स लिवोकोन M टैबलेट की वज़ह से हो सकते हैं. अब हम डिसकस करेंगे की लिवोकोन M टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है. लिवोकोन M टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है. और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है. आम तोर पर डॉक्टर 12 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को लिवोकोन M टैबलेट को दिन में एक ही बार और शाम के समय लेने की सलाह देते हैं। लिवोकोन M टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती हैं। इसलिए आपको लिवोकोन M टैबलेट को आपके डॉक्टर वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि लिवोकोन M टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। लिवोकोन M टैबलेट के साथ आपको शराप का सेवन नहीं करना चाहिए। वैसे ज्यादातर व्यक्तियों में लिवोकोन M टैबलेट को लेने के बाद ज्यादा नींड नहीं आती है। लेकिन यदि किसी व्यक्ति को लिवोकोन M टैबलेट को लेने के बाद नीन अधिक आती है, तो ऐसे व्यक्तियों को ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए, जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतरकता की आवशक्ता होती है, अभी इसके बारे में परियाप्त डेटा अवेलेबल नहीं है कि लिवोकोन M टैबलेट प्रेगनेंट महिलाओं को नुकसान पहुँचाती है या नहीं, इसलिए ज्यादातर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं को लिवोकोन M टैबलेट को न लेने की ही सलाह देते हैं, और स्तनपान करा रही महिलाओं में लिवोकोन M टैबलेट मा के दूद के जरिये बच्चे तक पहुँच सकती है, और दूद पीने वाले बच्चे में साइड इफेक्स पैदा कर सकती है, इसलिए स्तनपान करा रही महिलाओं के लिवोकोन M टैबलेट का सेवन करना रेक्मेंडेड नहीं है, विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और अगर आपका लिवोकोन M टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है, तो आप कमेंट करके पुच सकते हैं.